चलिए शुरू करते हैं उत्तराखंड सामान्य ज्ञान टेस्ट सीरीज का भाग पाँच। इसमें अभी हम देखेंगे उत्तराखंड के प्रमुख व्यक्तित्व से जुड़े प्रश्न उत्तर। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, पथिक शब्द किसके नाम के साथ जुड़ा गया था? तो एक ऐसे व्यक्ति इन चारों में से हैं जिनके नाम के पीछे पथिक शब्द जुड़ा गया, तो वो व्यक्ति हैं जयानंद भारती। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक मनोहर श्याम जोशी की नहीं है? यहाँ पे चार पुस्तकें दी गई हैं, इनमें से तीन मनोहर श्याम जोशी की हैं, एक नहीं है। तो बातों बातों में, अपने अपने सपने, कक्का जी कहिन और हम लोग, इनमें से अपने अपने सपने मनोहर श्याम जोशी जी की नहीं है, बाकी तीनों इन्हीं की है। अगला प्रश्न, वही निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक मनोहर श्याम जोशी की नहीं है? तो यहाँ पर भी चार पुस्तकें हैं, बुनियाद, जमीन आसमान, हमराही, कहीं और कुछ। तो पहली तीन तो मनोहर श्याम जोशी की हैं, कहीं और कुछ इनकी नहीं है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा नाटक गोविंद चातक का नहीं है? तो तीन तो गोविंद चातक के हैं, केकड़ी, काला मुंह, दूर का आकाश, और एक बार अयोवा जो है वो गोविंद चातक का नहीं है। धाद नामक संस्था का निर्माण किसने किया? तो धाद एक संस्था है, इसका निर्माण किसने किया? तो सही आंसर हो जाएगा सुरेंद्र सिंह पांगती। अगला प्रश्न, हिमालय वन्य जीव संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में किसने की? तो यहाँ से ये बात क्लियर हो गई कि हिमालय वन्य जीव संस्थान की स्थापना कब हुई, तो उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई, पर किसने की? तो ये की थी हमारे कल्याण सिंह रावत मैती ने, जिन्होंने मैती आंदोलन भी चलाया। अगला प्रश्न, उत्तराखंड कितना सच कितना छल किसकी पुस्तक है? तो एक पुस्तक है उत्तराखंड कितना सच कितना छल, तो ये है सुरेंद्र सिंह पांगती की। अगला प्रश्न, चंडी प्रसाद भट्ट को पद्मश्री कब मिला? हमारे पर्यावरणविद चंडी प्रसाद भट्ट जो चिपको आंदोलन से संबंधित हैं, इनको पद्मश्री कब दिया गया? तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ छियासी में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया। अगला प्रश्न, मिर्तोला आश्रम कहाँ स्थित है? तो मिर्तोला एक आश्रम जो माधवाशीष से जुड़ा हुआ है, माधवाशीष एक विदेशी संत और एक पर्यावरणविद थे, तो यह है अल्मोड़ा में, और अल्मोड़ा में भी ये जागेश्वर में है। अगला प्रश्न, माधवाशीष को पद्मश्री कब मिला? तो मैंने कहा, मैंने बताया ये, ये एक विदेशी संत थे और एक पर्यावरणविद भी थे, तो इनको उन्नीस सौ बयानवे में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। अगला प्रश्न, जयानंद भारती का गृह जनपद है। तो जो हमारे जयानंद भारती है, इनका गृह जनपद क्या है? तो ये हमारा पौड़ी, पौड़ी इनका गृह जनपद है और एक स्वतंत्रता सेनानी भी है। अंगार और रैबार किसकी पत्रिकाएं हैं? तो यहाँ पे दो पत्रिकाएं दी गई हैं, अंगार और रैबार। तो ये दो पत्रिकाएं किसकी हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोविंद चातक। अंगार और रेबार जो दो पत्रिकाएं हैं वो हैं गोविंद चातक जी की। अगला प्रश्न, मेमोयर्स ऑफ द राज किसकी रचना है? तो मेमोयर्स ऑफ द राज जो रचना है वो इन चारों में से हमारी होगी।
दुर्गाचरण काला की। दुर्गाचरण काला की दो अन्य किताबें हैं, हलसन साहिब ऑफ गढ़वाल, जो इन्होंने पहाड़ी विल्सन पे लिखी, फ्रेडरिक विल्सन, और दूसरी है जिम कॉर्बेट ऑफ कुमाऊं। अगला प्रश्न, समता किस प्रकार का पत्र था? अर्थात जो समता साप्ताहिक समता अखबार था वो किस प्रकार का पत्र था? अर्थात साप्ताहिक, वार्षिक, पाक्षिक या दैनिक। तो वो सप्ताह में एक बार निकलता था, इसलिए वो था साप्ताहिक। अगला प्रश्न, नारायण सिंह नेगी किस क्षेत्र से संबंधित है? जो ये नाम है नारायण सिंह नेगी, ये किस क्षेत्र से संबंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा पर्यावरण। ये एक पर्यावरणविद है। कत्यूरी मानसरोवर पत्रिका का प्रकाशन किसने किया? तो एक पत्रिका है कत्यूरी मानसरोवर पत्रिका, इसका प्रकाशन किसने किया? शेर सिंह पांगती, सुरेंद्र सिंह पांगती, गोविंद चांदक, बलवंत मनराल। तो बलवंत मनराल ने निकाला था इस पत्रिका को कत्यूरी मानसरोवर। अगला प्रश्न, विश्वेश्वर दत्त सकलानी को वृक्ष मित्र पुरस्कार कब मिला? तो टिहरी से संबंधित है, जिन्हें हम वृक्ष मानव भी कहते हैं, तो विश्वेश्वर दत्त सकलानी को वृक्ष मित्र पुरस्कार मिला था। सही आंसर है उन्नीस सौ छियासी में। अगला प्रश्न, मैती आंदोलन कब चलाया गया? तो हमें हम जानते हैं कल्याण सिंह मैती द्वारा मैती आंदोलन चलाया गया, वृक्षारोपण से संबंधित आंदोलन है। तो इस आंदोलन को चलाया गया था उन्नीस सौ छियानवे। हालांकि कहीं कहीं उन्नीस सौ पचानवे भी दिखता है, लेकिन आयोग ने अपने एक exam में उन्नीस सौ छियानवे को आंसर माना है। अगला प्रश्न, स्वामी राम ने Himalayan institute of hospital trust की स्थापना कब की? अर्थात आज की आज हम इसे कहते हैं जॉली ग्रांट। तो जॉली ग्रांट हॉस्पिटल जो है इसी के अंतर्गत है। तो स्वामी राम ने कब इसकी स्थापना की देहरादून में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनबे। अगला प्रश्न, दसौली ग्राम स्वराज संघ की स्थापना चंडी प्रसाद भट्ट द्वारा कब की गई? तो एक दसौली ग्राम स्वराज संघ की स्थापना जो हमारे पर्यावरणविद चंडी प्रसाद भट्ट द्वारा की गई, वो की गई थी। इसका सही आंसर है उन्नीस सौ चौंसठ में। तो ये था आज हमारे प्रमुख व्यक्तित्व से जुड़े हुए कुछ प्रश्न।